अ बिसमियर्लेव्हाइख लवाहीम्, आस्سल में इस ओडियो अभी शिचले ने के डिश्मीर को कौन कर डिजॉल्व और के सकता है सीयम कि शिचुंस्ट आइंडार थाय इस बंक राए शिच्था करें पाता है कहा तो शुरू करतेु हैं करते हैं या डिजॉल्व करते हैं उसमें बताया गया है कि कौन कार सकता है तो गुवर्णर जो है वो basically पर्विंशल ऐसम्मले को डिजॉल्व करेगा on the advice of CM और अगर CM ने advice कर दिया और गुवर्णर जो है वो पर्विंशल ऐसम्मले को डिजॉल्व नहीं करता तो तो 48 आर्स के बाद गुजरने के बाद आटोमेटिकल ये समझा दाएगा कि सुभाई असम्मिया जो है वो तहलील कर दी गई है अचा इसमें एक परविजन दीगी है कि CM से मुराद कौन सा CM है CM से मुराद वो CM नहीं है जिसके खलाब कोई वोट-off-no-confidence का notice जो है वो मुव हुआ है परविंशन असम्मली में और उस पर अभी वोटिंग नहीं हुई या फिर वोट-off-no-confidence का notice मुव हुआ है और उस पर वोटिंग हो चुकी है तो इस से मुराद ये वाला CM नहीं है CM से मुराद वो CM है CM है जो powers में है government में है और government में बैठा हुआ हुआ वो advice कर रहा है governor को कि वो सुभाई असम्मलिया जो है वो तहलील कर रहे अब इसकी provision जो है जो है जिसमें governor की discretionary parts की बात की गई है कि governor जो है वो अपनी discretionary parts को use करते हुए भी prevention assembly को dissolve कर सकता है लेकिन उसके लिए prior condition ये रखी गई है कि जो है वो president की approval के साथ assemblies को dissolve करेगा दो सूर्थों में किन सूर्थों में अगर जो है वो CM के खलाब vote of no confidence move हुई और वो pass हो जाती है तो उस सूर्थ में governor जो है वो अपनी discretionary part को use करते हुए prevention assembly dissolve कर देगा सेकंड चीज़ कि CM के खलाब जब vote of no confidence pass होगी तो उसके बाद कोई दूसरा member जो है वो assembly में ऐसा नहीं है जो vote of confidence जो हासिल कर सके तो इन दोनों सूर्थों में जो governor है वो अपनी discretionary power use करते हुए president की prior approval के साथ जो है वो assemblies को dissolve कर देगा तो ये था article 112 constitutional Pakistan 1973